Bihar में एक बार फिर से जंगल राज की तस्वीर सामने आई है। पूर्व केंद्रीय मंत्री RCP सिंह के करीबी को गोली मार दी गई। घायल को गंभीर हालत में नजदीकी अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां उसकी हालत अभी भी नाजुक हुई है, नाजुक बताई जा रही है। आपको बता दें कि यही हालात देखते हुए युवक को फिर वहां से पटना रेफर कर दिया गया। घटना मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के गृह जिले nalanda की है, जहां सिलाव थाना क्षेत्र के धरहरा गांव में कुमार प्रगति उर्फ पिंटू को गोली मार दी गई। जख्मी पिंटू ने बताया कि वो अपने घर के पास खड़ा था। उसी दौरान सलन महतो आया और कहा, अगर तुम RCP सिंह के कार्यक्रम में जाओगे तो मार दिए जाओगे, तुम पर गोली चला दी जाएगी। और इसके बाद आरोपी ने पिस्तौल निकालकर उसे गोली मार दी।
बोला कि बहुत दिन से तोरा से मिले चाह रही जे तोर फेरा में जहिना से तो RCP सिंह के प्रोग्राम लेनी है ना, तोर घर वाला लेलको जे तोर बाबा लगा हो, तोर परिवार लगा हो, जो बड़ी दिन से तोर फेरा में हलियो, जे तोर बाबा लगा हो तू जाए ले छोड़मी कि नहीं, जे हम बड़ी दिन सोच रहे कि अब सुधरमी अब सुधरमी। फिर वो अली कल कि तू आजो न के नहीं RCP सिंह तोरा अपन नजर हो बड़ी दिन से हमरा, कल कि तू सुधर जो। तो हम कहली कि हमार अपन परिवार है कि जे परिवार को अपना आना जाना होवा है। कल की कि ओरा तो बर्बाद करबे करबो एक दिन, तू सुधर। इतना बोल के पीछे पलटा तो कोची के चल जाए लगा था हम जाए। तो कल करे सुन, कल की तोरा मार देबो एकाएक निकाला। तो, तो कल की रुक जो रुके बस पिटिया सटा कल की मार दू। तो हम कहली कि अरे हमारो परिवार लग हमरा को मार काहे मार रहा। कल की तोरा मार न देबो रहे ले जो मार दिया मार दिया।
आरोपी ने युवक के पेट में गोली मारी। शुरुआती इलाज के बाद डॉक्टर्स ने उसे पटना रेफर कर दिया। युवक RCP सिंह का रिश्तेदार बताया जा रहा है और रिश्ते में उसका पोता लगता है। वो अक्सर RCP सिंह के घर पर रहता था और हालत क्या है वो आपने तस्वीरों में देखा।
मामला था कि उसका नाम था कुमार प्रगति, उम्र था बत्तीस साल। उसको दाहिना तरफ गोली लगा था, दाहिना किडनी के पास। उसका स्थिति ठीक है, अभी संतोषजनक है, ब्लड प्रेशर वगैरह मेंटेन था। जैसे ही आया तुरंत हम लोग फ्लूइड वगैरह लगा दिए, जितना एंटीबायोटिक था, पेन किलर था वगैरह दे के ठीक पेशेंट होश में ही है और जितना हो सकता था किए और उसको अच्छे इलाज के लिए पटना रेफर कर दिया।
पोते पर हुए कातिलाना हमले के बाद RCP सिंह ने नीतीश कुमार पर तीखा प्रहार किया। RCP सिंह ने आरोप लगाया कि आरोपी JDU से जुड़ा हुआ है। नीतीश कुमार अपने विरोधियों को खत्म करना चाहते हैं।
वो मेरा करीबी रिश्तेदार है, मेरा ननिहाल धरहरा है और रिश्ते में मेरा वो पोता लगेगा और हमेशा आता जाता रहता है। वो सरकारी सेवा में है, आज भी आया था, छुट्टी थी तो आया था और यहाँ से वो मिल करके गया है। अब मिलने के बाद देखिए किस प्रकार से उस पर कातिलाना हमला किया गया है, गोली मारी गई है और ये बताया गया है कि साहब वो जो है उनका साथ छोड़ो और नहीं तो तुम तुमको हम गोली मार देंगे।
किनका साथ छोड़ो?
हमारा तो हमारा रिश्ता है, कैसे हमारा साथ छोड़ेगा? और जिसका नाम वो लड़का ले रहा है, आप लोग पता कर लीजिएगा वो किस पार्टी में है, वो JDU में है। तो देखिए नीतीश बाबू के पास अब क्या बच गया जी। देखिए इधर मेरा रोज कार्यक्रम चला, आप देख रहे हैं पूरे विधानसभा, सातों विधानसभा का कार्यक्रम हुआ, आज अंतिम अस्थामा का था। अब ये लोग इतने जो हैं बौखला चुके हैं कि राजनीतिक रूप से तो लड़ने की नीतीश कुमार की हिम्मत रही नहीं। अब क्या करा है, मेरे रिश्तेदारों को गोली मार रहे हैं, रिश्तेदारों को कह रहे हैं कि भाई अब RCP सिंह को बर्बाद करेंगे। अरे मुझे क्या बर्बाद कर दिया। लेकिन जिस प्रकार आप बिहार में बिल्कुल गुंडा राज कर दिए हैं, बताइए साहब, कोई अगर हमारा रिश्तेदार है मेरे पास आता है।
सरेआम हुई गोलीबारी के बाद गांव के लोगों में काफी गुस्सा है। हमले के बाद मौके पर पहुंची पुलिस ने मामले की जांच शुरू कर दी। पुलिस का दावा है कि जल्द ही हमलावरों को गिरफ्तार कर लिया जाएगा।
जिला के सिलाव थाना अंतर्गत धरहरा गांव के पिंटू उर्फ प्रगति कुमार को गोली लगने की सूचना प्राप्त हुई है, जिसको तत्काल थाना द्वारा एक टीम को हॉस्पिटल के लिए प्रस्थान किया गया है तथा दूसरी टीम वहां कैंप कर रही है धरहरा गांव में तथा जिन।
क्राइम की खबरों से अपडेटेड रहने के लिए India T V crime alert channel YouTube पर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना न भूलें। सावधान रहें, सुरक्षित रहें, देखते रहें India T V crime alert.